गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। आज आपकी worksheet number thirty eight आई है, इसे अच्छे से लेबल कीजिए, डेट डाल दीजिए, क्लास सब्जेक्ट, अपना नाम, अपने टीचर का नाम लिख दीजिए। आज फिर से हम लोग अकबरी लोटे को ही पढ़ने वाले हैं। तो देखिए यहाँ लिखा है, आज शाम को यहाँ क्या लिखा है, पंडित बिलबासी मिश्रा को आना था, या यदि ना आए तो या कहीं रुपए का प्रबंध वे ना कर सके। यानी अब उन्हें आपको याद होगी इस, इसकी स्टोरी, क्योंकि हम काफ़ी टाइम बाद इसे पढ़ रहे हैं, कि उनको जो है लाला झाऊलाल को अपनी वाइफ को कुछ पैसे देने हैं, ढाई सौ रुपये तकरीबन शायद उन्होंने मांगे थे, और उन्होंने उन पैसों का इंतज़ाम जो है बिलबासी जी से करने को कहा था। ठीक है, अब उसी उधेड़ बुन में है कि अगर बिलबासी जी नहीं आए या उनके पास रुपयों का पट, आ, मतलब प्रबंध नहीं हो पाया, नहीं ला पाए पैसे, तो क्या होगा। इसी उधेड़ बुन में पड़े लाला झाऊलाल छत पर टहल रहे थे। यानी अब बेचारे इसी उधेड़ बुन में थे, टहल रहे थे। कुछ प्यास मालूम हुई, प्यास लगने लगी। उन्होंने नौकर को आवाज़ दी, नौकर नहीं था, खुद उनकी पत्नी पानी लेकर आई। अब वो पानी, उन्हें प्यास लगने लगी तो उन्होंने नौकर को आवाज़ लगाई। जब नौकर नहीं आया तो पत्नी ही आ गई अपने हस्बैंड को पानी देने के लिए। वह पानी तो ज़रूर लाई पर गिलास लाना भूल गई थी। केवल लोटे में पानी लिए वह प्रकट हुई। यानी अब देखिए ये मैनर्स के ख़िलाफ़ है, हमसे कोई पानी मांगे और हम उसे जग दे दें ले जाके कि पी लो भाई जितना पीना है, या बॉटल पकड़ा दे लो पी लो जाके, ये थोड़ी ना होता है। हमें उन्हें गिलास में तरीके से सर्व करना होता है कि भाई लीजिए पानी आप, है ना। फिर लोटा भी संयोग से वे जो अपनी बेडोली सूरत के कारण लाला झाऊलाल को सदा नापसंद था, यानी ऐसा लोटा लाई कि जो जिसकी सूरत ना बड़ी घटिया सी थी, इसलिए लाला झाऊलाल उसे बिल्कुल भी पसंद नहीं करते थे। ठीक है, था तो नया, साल दो साल का ही बना बना, पर कुछ ऐसी गढ़न उस लोटे की थी कि उसका भाव डमरू, मतलब डमरू माँ चिल्लम जैसा हो रही थी। यानी कि मतलब जो उसके लोटे की बनत थी ना वो बिल्कुल भी अट्रैक्टिव नहीं थी। ज़्यादा पुराना नहीं था, वो नया ही था, साल दो साल ही हुए थे उसे बने हुए, लेकिन फिर भी वो अजीब उसकी गढ़न, उसकी जो बनन बनत थी ना, वो जो डिज़ाइन थी वो अजीब ही थी। ठीक है, यहाँ देखिए लिखा है, लाला ने लोटा ले लिया, बोले कुछ नहीं, अपनी पत्नी का अदब मानते थे। ठीक है, यानी वो अच्छे थे, अपनी वाइफ को इज्जत देते थे, हम्म, तो वो कुछ नहीं बोले। आ, मानना ही चाहिए भाई, जाहिर सी बात है, बीवी को प्यार करना चाहिए, उसको इज्जत भी, बीवी नहीं हर किसी को, है ना। आपसे कोई बहुत छोटा भी है ना, आपको उसको भी अदब के साथ बोलना चाहिए। अगर आप उसे प्यार करोगे, अदब करोगे, तभी तो वो आपको बद, बदले में अदब करेगा, प्यार करेगा।
है ना? आप पहले उसे तू करके बोलोगे तो वो भी आपसे तू करके ही बात करेगा, है ना? तो इसी तरह लिखा है, इसी को सभ्यता कहते हैं, जो पति अपनी पत्नी का ना हुआ वो पति कैसा। यानी कि अब देखिए यहाँ पे बात ख़यालात की होने लगी है। यहाँ पे इसका मतलब ये है कि वो दिल से अपनी बीवी की इज़्ज़त करना नहीं चाहते हैं, वो सिर्फ इसलिए इज़्ज़त कर रहे हैं क्योंकि समाज उनसे कह रहा है, ठीक है। फिर उन्होंने ये भी सोचा कि लोटे में पानी दे, ठीक है, तब भी क्या है, गनीमत है, अभी तो अगर चू कर देता हूँ तो बाल्टी में भोजन मिलेगा, ठीक है। यानी अब देखिए, अब वो बेचारे डर भी रहे हैं कि अभी तो लोटे में ही पानी दिया, गनीमत है, गनीमत समझो, सही समझो, पी लो चुपचाप से, अगर फालतू बोला ना तो कल को भोजन भी बाल्टी में मिलेगा, प्लेट में नहीं मिलेगा, तब क्या करेंगे, बाकी क्या रह जाएगा तब, है ना। खैर ये तो मज़ाहिया बातें हो रही हैं। लाला अपना गुस्सा पीकर पानी पीने लगे। अब उनका गुस्सा भी हल्का हो गया था और वो पानी पीने लगे, उन्होंने कुछ नहीं कहा। उस समय वे छत की मुंडेर के पास खड़े थे। जिन बुज़ुर्गों ने पानी पीने के संबंध में ये नियम बनाए थे कि खड़े खड़े पानी ना पियो, सोते समय पानी ना पियो, दौड़ने के बाद पानी ना पियो, उन्होंने पता नहीं कभी कभी ये भी नियम बनाया था या नहीं कि छत की मुंडेर के पास खड़े होकर पानी ना पियो। यानी कि अब बड़े लोगों ने नियम बनाए हैं, मुझे नहीं पता आपके मम्मी पापा या दादा दादी आपको टोकते हैं या नहीं, हमारे घर में तो ऐसा बहुत होता है। अगर कभी खड़े होकर पानी पी लिया, और पहली बात तो ये पीते नहीं है, लेकिन अगर कभी खड़े होकर पानी पी लिया तो डांट पड़ जाती है कि पानी हमेशा बैठ के पीना चाहिए, है ना। और ऊपर से आ करके जो पानी पीते हैं ना बॉटल से बिना ग्लास के, वो भी मना करते हैं, ऐसे नहीं पीना चाहिए। सोने से पहले पानी नहीं पीना चाहिए, दौड़ने के बाद जब दौड़ के एकदम से थके हारे आओ तब पानी नहीं पीना चाहिए। ये नियम बड़ों ने बनाए हैं, ठीक है। और डॉक्टरी लिहाज से, मेडिकल के हिसाब से भी ये कहीं ना कहीं सही है, तो हमें इसे मानना चाहिए। तो वही अब यहाँ पे थोड़ा सा ताने वाले फॉर्म में कह रहे हैं कि जिन्होंने इतने बड़े बड़े नियम बना दिए यहाँ पे, क्या उन्होंने ये नियम भी बनाया है कि छत की मुंडेर पर खड़े होकर पानी नहीं पीना चाहिए? जान पड़ता है कि इस महत्वपूर्ण विषय पर उन लोगों ने कुछ नहीं कहा है। यानी मुझे ऐसा लगता है कि इस महत्वपूर्ण विषय पर उन लोगों ने कोई बात नहीं की है, ठीक है। लाला झाऊलाल मुश्किल से दो एक घूंट पी पाए होंगे कि ना जाने कैसे उनका हाथ हिल उठा और लोटा छूट गया, ठीक है। उनका हाथ हिला और लोटा क्या हो गया, छूट गया। लोटे ने दाएँ देखा ना बाएँ, वहीं नीचे गिल आ, नीचे गली की ओर चल पड़ा। अब लोटा, जाहिर सी बात, अब देखिए यहाँ पे बेकार की बात हो रही है, ये लोटा भल्ला गिरने से पहले देखेगा कि मुझे रोड क्रॉस करना है, पहले मैं राइट देखूँ, फिर लेफ्ट देखूँ, फिर राइट देखूँ, फिर रोड क्रॉस करूँ, ऐसा थोड़ी ना है। लोटा तो गिर छूटा है तो ज़मीन में ही जाएगा। तो वो नीचे गली में गया, अपने वेग में उल्का को लज्जाता हुआ वह आँखों से ओझल हो गया, वो गिरता पड़ता गायब हो गया आँखों से। किसी ज़मीन में न्यूटन नाम के किसी खुराफाती ने पृथ्वी के आकर्षण शक्ति का नाम की एक चीज़ ईजाद की थी। कहना ना हो आ, कहना ना होगा कि ये सारी शक्ति उसी समय लोटे के पक्ष में थी। यानी कि अब कहते हैं, अब आपने न्यूटन का लॉ भी पढ़ा है कि कोई चीज़ ऊपर से अगर गिरती है तो वो नीचे ही आती है और बहुत तेज़ी से आती है। ये law third law of Newton है है ना? न्यूटन का थर्ड लॉ है ये। तो अब वो बोलते हैं कि यहाँ पे भी न्यूटन का ही लॉ काम कर रहा था और वो सीधा जाके गिरा किसके? एक अंग्रेज़ के सर के ऊपर। आगे क्या होता है ये हम लोग आगे कहानी में पढ़ेंगे। फिलहाल यहाँ आपको शब्दार्थ दिया गया, अदब माने लिहाज, गढ़ना माने बनावट, ओझल माने गायब हो जाना, खुराफाती शतार्थी, है ना? और यहाँ पे लिखा इजाद यानी कि खोजना। अब यहाँ लिखा है गद्यांश को पढ़कर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। अब पहला प्रश्न लिखा है, लाला झाऊलाल ने लोटा पसंद ना होते हुए भी पत्नी से क्यों ले लिया? चलिए आंसर देखते हैं। आप इसका आंसर यहाँ से लिख सकते हैं कि लाला ने लोटा लिया क्योंकि वे अपनी पत्नी का अदब मानते थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, आपके विचार से बुजुर्गों ने पानी पीने के संदर्भ में क्या-क्या नियम बनाए हैं? आंसर आप यहाँ से लिख सकते हैं कि खड़े खड़े पानी ना पिएं, सोते सोने से पहले पानी ना पिएं, है ना, या फिर दौड़ने के बाद पानी ना पिएं, ये सारी अवधारणाएं हैं। थर्ड क्वेश्चन लिखा है, आप न्यूटन के नियम के विषय में क्या जानते हैं, लिखिए। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। आप इसका आंसर लिख सकते हैं कि जब हम किसी चीज़ को ऊपर की ओर फेंकते हैं, ऊपर से नीचे फेंकते हैं, नीचे से ऊपर फेंकते हैं, तो गुरुत्वाकर्षण बल क्या करता है, उस चीज़ को नीचे की ओर खींच लेता है। ठीक है, यही है आपका न्यूटन का लॉ। और लास्ट क्वेश्चन है, लिखा है गतिविधि, क्या आपकी रसोई में कुछ ऐसे बर्तन हैं जो आपको नापसंद हैं? बर्तनों के नाम के साथ उनके नापसंद होने का कारण भी लिखिए। यानी क्या आपकी रसोई में कोई ऐसा बर्तन है जो आपको पसंद नहीं है और क्यों नहीं है? देखिए हमारी रसोई में तो ऐसा कोई बर्तन नहीं है, ना ही मेरी किसी बर्तन से पर्सनली कोई दुश्मनी है। ठीक है, तो मैं तो इसका आंसर सिंपल लिखने वाली हूँ कि नहीं है। ठीक है, अब आप देख लीजिए, अगर आपको लगता है कि कोई बर्तन ऐसा है जो आपको पसंद नहीं है, किसी भी वजह से पसंद नहीं है, तो आप उस बर्तन को नाम लिख के यहाँ पे मेंशन करेंगे कि वो क्यों पसंद नहीं है। ठीक है, आ, मेरे किचन में ऐसा कोई बर्तन नहीं है जिससे मेरी कोई पर्सनली दुश्मनी हो। ठीक है, कभी कभार गुस्से में मुझे तवा पसंद नहीं है, अक्सर वो मेरे हाथ पे लग जाता है जब वो गर्म होता है, है ना। आ, तो चलिए खैर आज की वीडियो को हम लोग यहीं ख़त्म करते हैं। आज की worksheet में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.